Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS EDUCATIONS. और आज ignou का एक अपडेट है। 22 से 26 जनवरी के दौरान ignou वर्चुअल मोड में नेशनल एसे राइटिंग कंपटीशन आयोजित करने जा रही है, जिसे कि ignou का study centre Vivekananda college regional centre Delhi 1 के अंडर आता है, ये आयोजित करेगा। और नेशनल लेवल का कंपटीशन है, ऑल इंडिया लेवल का। तो कंप्लीट डिटेल्स आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन जिससे पहले वीडियो में स्टार्ट करूँ, जो भी हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। डायरेक्टली नोटिफिकेशन पे आते हैं। Vivekananda college 0712 national essay writing competition on the theme peace justice and strong institutions. पूरा नोटिफिकेशन आपके सामने है। 22 से 26 जनवरी के दौरान वर्चुअल मोड में प्रोग्राम होगा। गूगल फॉर्म का लिंक भी दिया गया है, जिस पे आपको ऐसे राइटिंग करने के बाद कंप्लीट डिटेल्स आपको करनी है सबमिशन। टॉपिक है peace justice and strong institutions. IGNOU के पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि पीजी यानी कि मास्टर्स के स्टूडेंट इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वर्ड लिमिट है 1000 से 1200 शब्द। एंट्रीज हैं वर्ड फॉर्मेट में होनी चाहिए, हैंड रिटन नहीं एक्सेप्ट की जाएगी, टाइप्ड होनी चाहिए वर्ड फॉर्मेट में। हिंदी या इंग्लिश किसी भी भाषा में आप कर सकते हैं। थ्रू आउट आपको सेम मीडियम लेकिन फॉलो करना है। हिंदी में लिख रहे हैं तो हिंदी में लिखें, इंग्लिश में लिख रहे हैं तो इंग्लिश में लिखें। एंट्रीज ओरिजिनल होनी चाहिए, कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं होनी चाहिए। इन बेसिस पे पॉइंट आठ में दिए गए जो बेस है इन पे एवेल्यूएट किया जाएगा आपका। और आपकी एंट्रीज है एक, आपको एक ऐसे लिख सकते हो आप, और उसको सबमिशन करने के लिए गूगल फॉर्म का लिंक दिया गया है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, नोटिफिकेशन का भी और ऐसे राइटिंग सबमिशन करने का भी। और जो भी विनर्स हैं और पार्टिसिपेट्स हैं, पार्टिसिपेंट्स दोनों को इसमें प्राइजेस दिए जाएंगे। जो ignou से पीजी कर चुके हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें क्लैरिफाई नहीं किया गया है। तो आप स्टूडेंट्स जो ignou से पोस्ट ग्रेजुएट कर भी चुके हैं वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं अगर चाहें तो। तो यहाँ पे आपको सबमिशन करना है अपना पूरा। यहाँ पे आपको ignou का आईडी कार्ड, यहाँ पे आपकी वर्ड डॉक्यूमेंट आपको अटैच करनी है। पीडीएफ एक्सेप्ट नहीं होगी, एमएस वर्ड में आप अपना सबमिशन कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट नोटिफिकेशन था ऐसे राइटिंग कंपटीशन का। तो 22 से 26 के दौरान इसका वर्चुअल मोड में प्रोग्राम आयोजित किया जाएगा। आप उसे अटेंड करें और आपको उसमें रिजल्ट वगैरह भी डिस्प्ले हो जाएगा।